Hello everyone, welcome to PW Only IAS दोस्तों जब हम बात करते हैं Nobel Prize in Economics की तो finally इनको announce कर दिया गया है यहाँ पर आप notice कर पाओगे कि तीन persons Darren, Simon and James इन तीनों को इस बार का Nobel Prize in Economics यहाँ पर दिया गया है and इसके पीछे देने का reason है इनकी studies के लिए इनकी studies के दोरा हमें यह पता लगा कि आखिर जो institutions होते हैं वो कैसे form होते हैं और कैसे किसी देश की prosperity के साथ उनका linkage होता है इसके लिए इननने बहुत सारी studies करी इन सारी studies को हम समझेंगे भी क्यों इनको मिला पूरा understanding भी करेंगे बट उससे पहले हमें कुछ अपने fundamentals clear कर लेने चाहिए दोस्तों Alfred Nobel जी का नाम तो आप सभी लोग जानती होंगे उन्होंने dynamite को invent किया plus at the same time बहुत सारी और inventions करी और अपने आप में वो एक philanthropist भी थे 1896 के अंदर जब उनकी death होती है ना तो उससे death से पहले उन्होंने अपनी death will के अंदर mention किया कि ये जो 5 prizes है that is peace, literature, chemistry, physics और medicine इन चीज़ों के अंदर जो बड़ी बड़ी inventions होती है उनके लिए prizes दिये जाने चाहिए इनकी death के 5 साल के बाद यानि कि 1901 के अंदर सिलसला start हुआ Nobel Prize देने का उस समय जब start हुआ तो सिरफ 5 ही fields के लिए Nobel Prize दिया जाता था बट जब आता है year 1968 उस समय decide के जाता है कि नहीं economics भी इसके अंदर add हो जाना चाहिए तो 1968 के अंदर ये decide होता है और फिर उसके अगले साल यानि कि 1969 से economics के अंदर भी आपका Nobel Prize दिया जाने लग जया अब देखो ये जो 5 original जो थे इनके लिए जो पैसा दिया जाता है यानि कि प्राइजिस दिया जाता है वो तो पैसा Nobel Foundation से ही दिया जाता है पर अगर मैं बात करूँ economics के प्राइज की तो दरसल में जो आपका Switzerland का bank है right स्वर्गिस जो risk bank है right उसके द्वारा यहां पर ये अवार्ड economics का दिया जाता है और उनके द्वारा ही जो भी आपका prize होता है वो आपका award आपका यही bank यहां पर देता है बाकि आप Nobel Prize की पुरी हिस्ट्री तो जानते ही होंगे ठीक है कि किस तरह से Alfred Nobel जी की डथ हुई और accordingly बाद में ये prizes स्टार्ट हुए अब आते हैं main मुद्दे के ओपर कि आखिर इन तीनों की क्या ऐसी study थी जहां पर ये दिया गया right बाकि एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ आप notice करोगे कि जो Nobel Prize है ना इसमें सिरफ तीन महिलाओं को अभी तक Nobel Prize दिया गया है जिनमें पहली थी एलिनोर ओस्ट्रॉम दूसरी थी एस्थर डफलो इनका आपने नाम सुना होगा विजीत बैनर जी की जो वाइफ है और लास्टली पिछले साल जो मिला था वो मिला था क्लॉडिया गोल्डीन जी को तो सिरफ तीन महिलाओं को अभी तक Economics का Nobel Prize यहां पर हमें देखने को मिल जाएगा अब बात करें इनके work की कि इस बार जो तीन लोगों को मिला है उनका क्या work रहा इन्हों ने दरसल में दुनिया भर में studies करी और इन्हों ने ये पाया कि जब Europeans ने अलग-अलग देशों को Colonize करना स्टार्ट किया ना उसके साथ ही यहां पर इन societies के अंदर जो institutions हैं उनमें बदलाव आया जैसे for example दुनिया में कुछ देश ऐसे इनको मिले जहां पर ना institutions को बनाया गया था पर उन institutions को बनाने का purpose यह था कि वहां के जो आम लोग हैं उनको exploit किया जा पाए और साथी साथ वहां पर जो भी resources हैं उनको अपने benefit के लिए use किया जा पाए जैसे हम कही वार भारत की भी बात करते हैं ना कि भारत के अंदर colonizers आये थे उन्होंने कहीना कि भारत जो एक सोने की चड़िया थी वहां से पैसा extract किया drain of wealth theory के बारे में आप सब लोग जानते होंगे और इंडिया के अंदर एक de-industrialization का process start हुआ तो एक तो था ये तरीका जहां पर colonizers आये उन्होंने उस देश को यहां पर तबाह कर दिया दूसरे कुछ ऐसी जगाएं भी थी जहां पर colonizers के द्वारा एक अच्छा inclusive political and autonomic system बनाया गया जिससे कहीना कहीं आपका जो long term benefit था ना उसको यहां पर ध्यान में रखा लिया तो दो तरह की यहां पर institutions हमें यहां पर form होते हुए देखने को मिल जाते हैं तो पहली बात तो यह कि institutions के forming का reason क्या देखने को मिला Europeans के तरह colonized किया जाना दुनिया की अलग-अलग countries को जिस हिसाब से institutions बनाये गए थे उस हिसाब से उनका future हमें देखने को मिला ऐसा देखा गया कि कुछ ऐसी colonized थी जो अपने आप में काफी अमीर थी पर क्योंकि वहां पर धंग के institutions नहीं थे वो समय के साथ गरीब होते रही अब आपके दिमाग में आएगा यारे कौन से institutions की बात हो रही है देखो institutions बहुत सारे हो सकते हैं जिसे अगर हम बात करते हैं भारत की तो भारत के अंदर election commission of India देखने को मिल जाएगा भारत के अंदर reserve bank of India देखने को मिल जाएगा इस तरह से भारत के अंदर corruption के corresponding wings हैं तो ये जो सारे आपके संस्थाएं होती हैं पहला है तो ये जो इस तरह से प्रिटिकल इस फॉर्म सोते हैं समय के साथ changes आते हैं पहला है कि conflict इस चीज के उपर की resources को allocate कैसे किया जाएगा और किसके पास decision making power होगी क्या मतलब इस चीज का देखो अकसर ना एक चीज formation हो जाती है एक होती है आपकी ruling elites या इनको ruling minority भी कह सकते हो एक होते हैं आपके masses या फिर जो majority होते हैं यानि कि एक ऐसी class बन जाती है जिसके पास शायद सारी की सारी power होती है जैसे आपके कोई बहुत ही बड़े politicians हो सकते हैं अगर उनके पास power है और आम जनता के पास बहुत ही कम power है तो ऐसे cases के अंदर हमारे पास ये पहला एक conflict देखने के मिल जागे कि sources minority जो ruling है उनके पास चले जाते हैं पर जो masses होता है उनको यहाँ पर कुछ नहीं मिलता इसके साथ जो second component है वो ये है कि के वार masses के पास ना एक opportunity आती है अपनी power को exercise करने की देखो दरसल में ये concept है आपका zero sum game का zero sum game का meaning यह होता है कि अगर एक बंदे के पास power है तो सामने वाला powerless feel करता है तो पहले case में हो गया रहा था अगर आपके जो अमीर लोग हैं अगर आपके कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पूरी की पूरी power concentrated है ना तो सामने वाले masses ऐसा feel करती है कि उनके पास कोई power ही नहीं है they are powerless तो starting में तो ये हो गया resource allocation भी सारा का सारा इनके पास ही होगा सारी decision making power ही इनके पास ही तो आम जनता जो है उनके पास कुछ भी नहीं होता इससे कहिना की पता लगेगा कि जो decision making authority है ना उसके beyond भी power आम जनता के पास भी है and जो third state आती है वो आती है आपकी commitment problem जहां पर ये होता है कि आपके जो elite है ना वो कहिना की जो power है वो आपके आम जनता को दे दें आम जनता को देने का मतलब democracy democracy of the people for the people by the people यहां पर आम जनता के पास पूरी power आ जाती है यह इनोंने इस बताया है इनके readings इनकी studies के मादियम से यही पता लगता है कि जहां जहां पर democracy proper ढंक से काम पर देना वो countries long term के वेसे के उपर sustainable हो जाती है यहां पर आप notice कर पाऊगी किस तरह से social institutions का important role है तो वहां पर growth नहीं होती वहां पर कुछ अच्छे से change नहीं होता और इसी research के लिए इनको यहां पर nobel prize मिला है जैसे अगर हम बात करें न कई पर पता क्या होता है जैसे आप China की बात कर ले तो China के बारे में इन nobel prize winners ने पहले ही बता दिया था चाइना के अंदर भले ही कुछ time के लिए आपकी growth आएगी पर यह growth अपने आप में क्या है unstable growth है बहुत unstable होती है और कहिना के इससे original innovation यहाँ पर नहीं निकल के आता whereas on the other hand जहाँ पर आपकी जो growth होती है वो democratic ढंक से होती है वहाँ पर normally हमें देखने को मिलता है कि growth अच्छी होती है पर इन्होंने एक यहाँ पर caution भी बताया है वो caution यह है कि democracy introduce करना कई जगा के उपर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और democracy ऐसा नहीं है कि हर problem का solution है पर कहिना कि जतने सारे alternatives वारे सामने हैं ना उन्हें सबसे बड़िया हमें यहाँ पर democracy की देखने को मिल जाएगा तो ऐसा देखा गया कि अगर कुछी जगा के उपर authoritarian regime है वहाँ पर long term sustainable innovation outcome लेकिया आना अपने आप में एक बहुत बड़ा challenge यहाँ पर बन जाता है तो democracies ने अच्छी आसी growth दिखाते है चाइना के अंदर अभी पिछले कुछ सालों के अंदर बहुत growth होई है पर this is something which is not sustainable, not as stable जैसा कि आप कहीन की एक democracy के अंदर देखोगे बहुत सारे surveys वगरा यहाँ पर हुए है पर ये तो इन्होंने बता दिया कि democracy के अंदर growth जादा sustainable है जादा लंबे समय तक रहेगी और कहीना कहीन जैसे आपके जो आम जनता है जो majority लोग हैं अगर उनके पास power होगा तो कहीना की वही सबसे बड़िया चीज है because otherwise अगर कुछ एक जो ruling class है सारी की सारी power उसके पास होगी ना अपनी बातों के अंदर एक चीज बताई है जो की दिखा रही है कि आज के समय के उपर ना democracy दुनिया भर में decline की stage के उपर है आप notice करोगे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये माने लगे हैं कि democracy उतने अच्छा नहीं है जिसे for example बहुत सारे surveys होते हैं जो ये दिखाते हैं कि democracy के लिए जो support है न वो आज के समय सबसे कम state के उपर आपको देखने को मिल जाएगी बहुत सारे लोगों के अंदर ऐसा है कि democracy के अंदर क्या होता है जो decision making है वो थोड़ा सो slow हो जाता है अगर किसी country को तेजी से grow करना है वहाँ पर कुछ issues आते हैं बट अगर हम बात करें democracy की तो normally अगर हम बात करें न good governance, corruption control, inequality को कम करना कहीना कई साथ में मिल जूल का shared prosperity rate करना ये इनके research work में पाया गया है कि normally democracy इन चीज़ को better deliver करती है हला कि पिछले 5-10 साल के अंदर दुनिया भर के अंदर countries में हमें ये notice करने हो विला है कि शायद corruption को manage करने के अंदर ये democracy उतना अच्छा नहीं perform कर रही पर फिर भी democracy इस एक rough patch जरूर हो सकती है पर अगर एक country को sustainable growth लेकर आनी है तो बाकी countries के मुकाबले जहाँ पर autocracy हो गया या authoritarianism हो गया उनके मुकाबले democracy is a much much better option ये research ये दिखाती है तो आज के समय इतने सारे जहाँ पर conflicts है हमें कहीं न कहीं आने वाले समय के अंदर हम expect करेंगे कि वहाँ पर जो आम जनता है वो ही rule करें आम जनता के पास ही power हो and accordingly वो जो growth देगी न वो अपने आप में long term sustainable growth होगी अच्छी बात ये है कि भारत इसी को follow करता है हम democracy में पूरी तरह से believe करते हैं and उमीद यह रहेगी कि भारत इसी तरह से और आगे बढ़ता रहेगा तो दोस्तों ये था इनका work I hope आप समझ पाएं होगे कि आखिर इनको nobel price क्यों मिला है and इसी तरह से आप भी अपने end पे hard work करते रहिए thank you so much for joining all the very best